टर्न ओन में गार्डिन तो आप देख सकते हैं यह पूरा ड्रेपरिगेशन किट जो है वो मैंने आयोटी डिवाइस सन ओफ के साथ इंटिग्रेट कर रखा है और वैल्व खोलने की जगह पर बस यह सोलोनेड वैल्व को ओन ओफ करता है यह आयोटी डिवाइस जैसे आप नॉर्मल एटी डिवाइस लगाते हैं तो ओके गूगल तर्न ओफ मैं गार्डेन तो आप प्रेसर देखेंगे कि धीरी धीरे कम हो रहा होगा इन पाइपों में हो गया एक जगह में दिखाता हूं और ओके गूगल टर्न ओन मैं गार्डेन ओके गूगल टर्न ओफ मैं गार्डेन तो यहां पर एमिटर किट नहीं लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं असानी से और ओके गूगल टर्न ओन दगार्डेन तो यह तो ओन हो गया यह मैं गूगल हो मैं एसिस्टेंट से गूगल होम से यूज कर रहा हूं जिसको मैं एसिस्टेंट से अभी पावर कर रहा था राइट तो कोई जरूरी नहीं है यह क्लिए पर अनल प्रेट कर सकते और इस से अंदर भी हम सेडिड लगा सकते तो यह इसका डिफॉल्ट टैप है यहां से भी आप देखें तो अगर मैं दिखा पाऊंगा इसको on off करने से वो on होगा फिर यह on होगा off होगा on होगा अब देख रहे हैं तो और मेरा फोन जो है वो वाई-फाई से connected नहीं है तो मैं totally out of from here से operate कर सकता हूं इसको इसको किजी पब्लिक आई-पी की जरुवत नहीं है तो मैं इसको on कर दिया और यह दोनों एप में अगर यहां से on किया मानलों इसको off कर देता हूं और मैं एसिस्टेंट में जाके बोलता हूं तो अगर मैं turn on में गार्डेन बोलता हूं यह on हो गया तो मेरे को ev link जो इसका default type है वहां पे इसका सही state अभी का बता जाए यह मेरे को on है कि आगे वाला जो सिस्टम है यह यह पूरे गंबले जो है यह automatic पढ़ते रहे हैं हो काफी समय से पढ़ते रहे हैं एक फ्रेंड आया कि तो सुबह सुबह काफी बर्ड साते हैं है तो खैर अच्छा नहीं है इसका एक फ्रेंड भी आ गया इदर क्या हो गया बाई है तो चला गया ठीक है अब मैं आपको दिखाऊंगा कि यहां से बावर कर रखा हमने यह यहां रहा हमारा सुलो हर वैल्फ अब ऐसको एक एक इक कनेक्टर के साथ और एक क्लैम के साथ डिरेक्ली बाद यह ट्रिप इरिगेशन का मैं सप्लाइश में जोड़ा हुआ इंस्टीड आफ ऐसा ओन आफ करने के बजाए हम इसमें पावर देते हैं और यह ओन आफ करता है तो मैं इसको छूपा रहा हूं क्योंकि यह 12 वोल्ट रेटेड है है 230 वोल्ट रेटेड होता तो मैं इसको चू नहीं पाता मैं को चायल्ट से बनाना था इसलिए मैंने 12 वोल्ट रेटेड सुमने ड्वल लगाया है जिसको कि मैं 12 वोल्ट अडैप्टर से को अन करता हूं यह यह आयोटी के साथ और बाकी का चीज आप देख रहे हैं वंस आयो दिखा देता हूं आपको मुझे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है तभी मैं यह वीडियो बना रहा हूं मैं चाहता हूं कि आप भी अपने जहत पे स्मार्ट गार्डेन लगाने में एक बहुत बड़ी परेसानी है कि रोज की रोज उसे पानी पटाना होता और पॉट औ तो यह एक बहुत इंपर्टेंट बात है चलते हैं अंदर यह जो डिवाइस है यही रिस्पॉंसिबल है एक कडेप्टर को स्विच ओल करने के लिए यह मुबाइल के लिए जिससे मुझे 12 वोल्ट या मैं 9 वोल्ट पी चला रहा हूं सेफटी के लिए कि उडिवाइस खरा इस इस में देख सकते हैं मेरा जो फोन है वो वाइफा सेक्नेक्टेड नहीं है और यह जो डिवाइस है यह मेरे घर के वाई-फै सेक्रेक्ट्ट है that means कि मुझे जरूरी नहीं है यहाँ पर कि मैं इसे connected रहूँ और मैं इसको on off करूँआ तो यह काम करेगा मैं 4G से connected हूँ बिलकुल तो मैं कहीं रहूँ कहीं और भी हूँ या फिर कोई और भी मेरे इस garden को on करने की on करता है मेरे घर family member और जिसको मैंने शेयर किया हूँ तो मुझे और notification आ जाएगा कि this your garden has been switched on या off तो बाकी सारी चीज़े सिंपल है यह रहा schedule अगर अब बाहर ठंक से देखनी पा रहे थे तो यह schedule है आपको दिख जाएगा पहले मैंने on off दोनों की timer लगाए थे फिर बाद में जब मैंने inching mode की बात समझ आई तो मैंने इन दोनों को inching mode में डाल रखा है यह तो इसका main app है अब इसको Google Google Home से कैसे connect करेंगे तो Google Assistant तो आप जानते हैं Google Assistant से अभी मैंने करके दिखाया था स्टार्टिंग में आपको basically Google Home से connect करने Google Assistant से काम करने के लिए आपको Google Home पे इस device को एक बार register करना होगा वो आप एक room बना कर और add device करके और अपनी ev link यह इसके साथ जो आप आता उसका नाम है ev link इस वाले के साथ जो आता है उसका नाम है ev link इसके iOS app को app में जब आप user ID registration कर लेंगे तो उस user ID को आप उसको Google Home में registration गूगल Home सपोर्ट करता है Google Home आट्रू पाइलोट और open app जैसे बहुत सारे devices आते हैं से यह सबसे सस्ता है और यहां पर असानी से मिल जाता है एक और बात की इस बटन से यहां पर एक बटन भी दिया गया है ताकि कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास हमेशा फोन से यह on off करें तो आप इसको on off यहां से भी कर सकते हैं एक बाद दबाएं नोटिफिकेशन आगया जैसे मैंने हां से on off किया तो यह फिर मैं on करूंगा तब से यह नोटिफिकेशन आएगा तो यह मतलब हर तरफ updated रहेगा से गूगल हूम को छोड़के लब आपको जो ev link का जिसके बास access रहेगा जो की वो setup करेगा उसको पता चलता रहेगा गूगल हूम दोनों भी का कॉम्निकेशन नहीं सपोट करता है स्वारी ओट फोकस है ठीक है गाइस यह बहुत असान है इसको मैंने पस इस फायर की मदद से और अभी जुगाड दे रखा है बस उपर बलब में और वो बल्ब को आन रखता हूं मैं ठीक है वॉवार दोगवार थो बल्ब कर दो हूं झाल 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 झाल